Celluloid ke Sitaare.
Celluloid ke Sitaare. आज के सितारे हैं टीवी, रंगमंच और फ़िल्मों के जाने माने अभिनेता Virendra Saxena. आपसे बातचीत की है यूनुस खान ने। तो आइए सुनते हैं इनकी बातचीत।
दोस्तों नमस्कार। आज Vividhbharati के स्टूडियो में हमारे साथ हैं एक बहुत ही वर्सेटाइल, विविधता भरे अभिनेता, जिन्हें आप जानते हैं Virendra Saxena के नाम से। नमस्कार वीरेंद्र भाई।
नमस्कार यूनुस मियाँ।
अच्छा, कैसा लग रहा है आपको Vividhbharati के एक रेडियो स्टेशन के माइक्रोफोन के सामने बैठे, जहाँ आपको हिलने की और मूवमेंट करने की इजाजत ना हो?
मतलब वैसे तो ये मेरा कोई पहला अनुभव नहीं है, इससे पहले भी मैं एक बार शकुंतला जी की मतलब कहने चाहिए मेहरबानी से एक बार आ चुका हूँ। मैं दूसरी बार आया हूँ तो इसलिए कोई नई बात नहीं।
<laughs> जी।
रिस्ट्रिक्शंस की बात है कि हिलने हिलाने की, ये थोड़ा बहुत हमारी फ़िल्म में भी चलता ही रहता है। हमको जब हमको स्टेज पर भी मूव करना होता है तो बताया जाता है कि इस मार्ग पे आके खड़े हो जाइएगा, क्योंकि वहाँ भी बहुत सारी टेक्निकलिटीज होती है।
जी।
तो थोड़ी सी आदत है, थोड़ी सी नया भी है कि मतलब कभी साउंड की वजह से ऐसा नहीं होता, आज साउंड की वजह से भी ऐसा करना पड़ रहा है।
हाँ। अच्छा, दरअसल ये बात मैंने क्यों पूछी थी पता है वीरेंद्र भाई? मुद्दा ये है कि अक्सर जिंदगी में हम लोग लीक से हटने की कोशिश करते हैं। मतलब जो एक आम रास्ता हो, कई लोगों को ये स्वीकार नहीं होता कि जिस रास्ते पर सभी जा रहे हैं हम भी उसी रास्ते पर जाएँ। आपने ऐसा कब किया था? जो सबसे बड़ा, सबसे बड़ी क्रांति जिसको कहना चाहिए।
देखिए, हर क्रांति घर से ही शुरू होती है।
जी।
<laughs> तो घर से ही शुरू हुई थी, क्योंकि माँ बाप तो यही चाहते थे कि मेरा बेटा, मतलब जो अभी भी चाहते हैं कि इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, और उन दिनों एक और बात होती थी कि सीए बन जाए, ये कोई बहुत बड़ी चीज़ होती थी।
<laughs> जी।
या माना जाता था कि वो आईएएस ऑफिसर हो जाए, तो उस तरीके के आसार हम में थे नहीं।
मतलब जो <laughs> एक पर्चा था जिसमें चार ऑप्शन थे।
<laughs> हमको इतने भी मतलब हाँ, तो हाँ, मतलब एक टाइम हुआ करता है, आजकल बहुत सारे और ऑप्शंस खुल गए हैं। तो हर हमारे माँ बाप भी यही चाहते थे कि ऐसा कुछ करें, लेकिन एक शायद पता नहीं हो भी सकता है मथुरा में पैदा होने का ये एक फ़र्क पड़ा हो या किसी और वजह से, मेरा शुरू से थोड़ा सा इंटरेस्ट इन सारी चीज़ों की तरफ़ बहुत था। मैं पेंटिंग भी करता था, गाता भी था, कुछ इंस्ट्रूमेंट्स भी बजाता था, लिखता भी था, उन दिनों छपता भी था। उसके सो कॉल्ड जो उस वक्त के वहाँ के अखबार थे या जो लोकल मैगजीन्स थी या आपके कॉलेज की जो मैगजीन्स होती हैं, उन दिनों यही बहुत बड़ी बात होती थी, आप छप गए, आपका नाम छप गया।
जी।
तो और एक्टिंग के बारे में कभी बहुत सीरियसली नहीं सोचा था, क्योंकि इतना पढ़ा लिखा मैं ज़रूर था, कायस्थ था, तो इतनी बुद्धि थी कि ये कोई बहुत आसान सी बात नहीं है। उसके लिए आप किसी भी काम को करें तो जैसे कि आप भी अगर रेडियो स्टेशन पर हैं तो उसके लिए आपको भी कहीं ना कहीं एक बहुत प्रयास करना पड़ा होगा, बड़ी मेहनत करनी पड़ी होगी, एक आपकी अपनी एक अलग यात्रा होगी।
जी।
तो मैं ये मानता था कि एक एक्टर बनने के लिए कोई एक यात्रा तो करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है कि आप बंबई गए और एक्टर बन गए।
जी।
तो कभी इसलिए इसके बारे में इतनी सीरियसली सोचा नहीं था। लेकिन तभी मेरे मथुरा के एक मेरे सीनियर है, उनका नाम है अनिल चौधरी। वो इस वक्त हिंदुस्तान के काफ़ी बड़े डायरेक्टर्स में से उनका नाम है और उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे सीरियल्स बनाए हैं।
जी। और काफ़ी साहित्यिक रुझान उनका है।
हाँ, साहित्यिक रुझान के वो मेरे सीनियर भी थे। और जब मैं दिल्ली गया तो मैं एक राजा महेंद्र प्रताप हुआ करते थे, जो कि फ्रीडम फाइटर्स एसोसिएशन के उन दोनों प्रेसिडेंट भी थे और जिन्होंने आज़ाद हिंद फौज बनाई थी। अगर आपको याद हो, you are the person इसने बेसिकली आज़ाद हिंद फौज बनाई थी और बाद में उन्हीं नए 500 लोग सुभाष चंद्र बोस को हैंड ओवर किए थे।
ji. अच्छा।
तो इसलिए जब भी सुभाष जी का नाम आता है तो साथ में उनका नाम ज़रूर आता है। तो मैं उनका सेक्रेटरी था, इसलिए इस तरह से तो मेरा दिल्ली मैंने शिफ्ट किया।
अच्छा।
जब दिल्ली गया तो मैं अनिल चौधरी से मिला। अनिल चौधरी ने मुझसे कहा कि तुम मेरे एक प्ले में काम करो। मुझे लगा तो बड़ा अच्छा। मैंने कहा आपको लगता है अनिल जी कि मैं काम कर पाऊंगा? तो उन्होंने कहा ये मेरी प्रॉब्लम है, मैं मतलब इतने साल के अनुभव में ये समझ गया हूँ कि मुझे तुम्हारे साथ कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बल्कि तुम मेरे लिए एक एसेट होगे। मैंने किया, करने के तीन दिन बाद अखबार में नाम छप गया तो मैं बड़ा खुश हुआ कि भाई अखबार में नाम छप गया, मतलब बहुत बड़ी बात होगी टाइप।
सुर्खियों में आ गए हैं।
और इस तरीके से फंसता चला गया। और वही एक होता क्या है कि जिस चीज़ में आप इंटरेस्टेड हो, अगर वो ही आपकी रोजी रोटी बन जाए तो थोड़ा सा आप ज़्यादा कुछ कर सकते हैं, और अगर मजबूरी हो तो फिर आपकी बात अलग हो जाती है।
जी। तो जीवन फिर रचनात्मक बना रहता है। अच्छा कभी जब आप अंततः रंगमंच पर आ ही गए और अनिल चौधरी साहब के साथ नाटक आप करने ही लगे, तो घर वालों को आपका ये नाटक पसंद आया या नहीं?
मेरी माँ को बिल्कुल नहीं पसंद आया, क्योंकि उसने विनोद दुआ साहब मेरे एक दोस्त होते हैं जिन्होंने एक प्रोग्राम किया था युवाणी में, मुझे बुलाया था और मेरी माँ को भी बुलाया था, और वो जनरेशन गैप के ऊपर ही था।
जी। अच्छा। जी।
तो उन्होंने लाइव शो में कह दिया था कि ये मरा तो नौटंकी करता है। <laughs> क्योंकि वो मतलब उनकी समझ में दरअसल क्या है, अभी भी बहुत सारी गलतफहमी है। बहुत सारे लोग नाटक को बहुत छोटी चीज मानते हैं।
जी।
उनको अभी क्या है, नाटक को नौटंकी ही माना जाता है। या आप जिस किसी भी स्टेट में, हर स्टेट की एक अपनी एक लोक कला है या जो भी एक शैली है, उसी से जोड़ करके नाटक को देखते वो नाटक को कोई कंप्लीट चीज़ नहीं मानते, पूरी पूरी चीज़ नहीं मानते।
जी। जी।
वो ये नहीं मानते कि अपने आप में ये आर्ट है और इस पर पला भी जा सकता है।
आपको नहीं लगता ऐसा कि जैसे मथुरा है या ऐसा ही कोई भारत का कोई भी एक आम छोटा सा शहर जहाँ किसी भी एक लड़के ने, नौजवान ने नाटक करना शुरू किए तो घर वाले और पास पड़ोस वाले समझते हैं कि भाई ये तो गया, ये तो बिगड़ गया।
बिल्कुल सही बात।
तो इसकी क्या वजह हो सकती है?
बिल देखिए, हम हिंदुस्तान में बड़ी इनसिक्योरिटीज के बीच में जी रहे हैं। सबसे पहले हम, हमारे माँ बाप, हम सब भी, या आपके चाहने वाले, या आपसे जो लोग आपको किसी तरीके से आपके हमदर्द जो होते हैं, वो सबसे पहले ये चाहते हैं कि ये बच्चा या बच्ची सिक्योर हो जाए।
जी।
ये सिर्फ़ सिक्योरिटी का गेम है। उनको लगता है कि ये जो चीज़ है, ये सिक्योरिटी नहीं दे रही, ये हो सकता है और कई जगह पर आपको नयापन मिल रहा हो, लेकिन ये इसको एक सिक्योरिटी नहीं मानते।
ये ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा रिस्क है।
हाँ ये ज़िंदगी हाँ ये रिस्क मानते हैं उसकी वजह से।
अच्छा, चलिए बहुत सारी और बातें बची हैं, बहुत सारे सवाल मन में उमड़ रहे हैं, लेकिन इस बीच लग रहा है कि अब एक गीत सुन लिया जाए, वो भी आपकी पसंद का।
तो जब आपने ये मतलब एक कंडीशन लगाई दी है तो मैं मुकेश जी का बहुत बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ और वो ही अपना बचपन का गाना सुनवाना चाहूँगा, जो कि मैंने बहुत गाया है, बहुत बांसुरी पे बजाया है।
क्या बात है।
फ़िल्म का नाम है चार दीवारी और गाना है कैसे मनाऊं पिया।
दोस्तों, इस बीच जब मैं वीरेंद्र साहब से बात कर रहा था तो उन्होंने एक बात बताई थी कि मथुरा में वीरेंद्र जी को लोग मुकेश कहा करते थे। आइए जरा इनसे पूछें कि इसकी क्या वजह थी।
ऐसा कुछ भी नहीं है मतलब कोई खास बात नहीं है मतलब आ, गाता था थोड़ी सी आवाज़ सी भी मिलने लगी थी तो लोगों को ऐसा लगने लगा था कि भाई ये थोड़ा सा एक टाइम में मुझसे कहने लगे थे वो ये अपन क्या का मुकेश है भाई।
जी।
इस टाइप का।
तो अब मेरा दिल कर रहा है कि आ, मतलब समय को थोड़ा सा रिवाइंड करें और सुने आपको गाते हुए।
मैं एक दो लाइन कोशिश कर सकता हूँ लेकिन सर मुझे मालूम है ये आप इस्तेमाल नहीं कर पाएँगे क्योंकि मेरी आवाज़ अब उस लायक रही नहीं है। मैं आप कहते हैं तो मैं एक बार कोशिश कर लेता हूँ।
जी।
एक और भी गड़बड़ी हो गई है क्योंकि हम लोगों ने थिएटर किया है, ये बता दूँ तो थिएटर में बड़ी मजबूरी होती है कि आपको ज़ोर से गाने की आदत पड़ जाती है, क्योंकि हम शायद मैं थोड़ा सा थिएटर पर बात कर लूँ, उसके बाद इसकी कुछ बात करूँगा।
जी।
आप एक ख़ास डिस्टेंस पर रहते हैं दर्शकों से, तो आपको अपनी आवाज़ का थ्रो एक ऐसा करना पड़ता है कि वो उन तक पहुँचे, और उस चक्कर में ज़ोर से गा गा करके मेरे गले का काफ़ी सत्यानाश हो चुका है।
जी, जी।
<laughs> मैं कोशिश करके देखता हूँ कैसे मनाऊं पियवा गुण मेरे एक हूँ नहीं। सॉरी बहुत बुरा गाया है मैंने। आप प्लीज़ मुझे माफ़ करें।
नहीं बिल्कुल। हम
आप समझ सकते हैं मेरे सारे नोट्स इधर से उधर फट गए।
नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं है।
चलिए।
हम ये समझ सकते हैं कि एक ज़माने में आपने मुकेश साहब को अपना आदर्श ज़रूर माना होगा। वीरेंद्र भाई एक बात बताइए कि ये जो छोटे शहर के लोग हैं जिनको अभिनय की या संस्कृति कर्म की बल्कि कहना चाहिए जिन जिन्हें लिखने की और संगीत की और अभिनय ये सारी चीज़ें जब जुड़ जाती हैं और लोग जब इस बिरादरी में शामिल होना चाहते हैं नौजवान तो इतना इतना संघर्ष क्यों करना पड़ता है? और वो किसी भी मुकाम तक पहुँचने से उन लोगों की बजाय ज़्यादा संघर्ष करते हैं जो महानगरों में होते हैं ऐसा क्यों है?
देखिए, एक तो अगर आप सीधी सीधी बात अगर फ़िल्मों की कर रहे हैं तो आपको एक फ़िल्मों की ट्रेजेडी बता दूँ। बहुत इंपॉर्टेंट बात है और मैं इसको बहुत एम्फेसिस के साथ बताना चाहता हूँ। देखिए, फ़िल्म नगरी जो है वो बॉम्बे है, जिसका हिंदी से कोई लेना देना नहीं।
जी।
हिंदी भाषा के जो प्रदेश हैं, वो किसी और तरफ़ है। लेकिन फ़िल्म, हिंदी भाषा की जो फ़िल्म नगरी है, वो बॉम्बे है। आप, जबकि उसको हिंदी बेल्ट में ही होना चाहिए था। इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे इस बात की कोई नाराज़गी है, बिल्कुल नहीं है। लेकिन इतनी बड़ी दूरी होने की वजह से अगर हिंदी, ये फ़िल्म सिटी अगर हिंदी बेल्ट में ही होती तो शायद इतनी दिक्कतें नहीं होती।
जी।
वहाँ छोटे शहरों से भाग करके या कोई किसी भी माध्यम के थ्रू या किसी भी बहाने से या कोई भी रास्ता निकाल करके आपको यहाँ आना पड़ता है, एक नए शहर में सेटल होना पड़ता है, नए तरीके से, नए अंदाज से। मतलब अंदाज भी इसलिए बदल जाता है क्योंकि आप नए शहर में आप नहीं जानते कि शहर में जीने का तरीका क्या है। तो वो सारी एक तो स्ट्रगल है। दूसरी बात क्या है, एक और भी जो दूसरी प्रॉब्लम है कि ज़्यादातर लोग एक गलत फहमी में रहते हैं कि फ़िल्मों में उनकी एक तो गलत फहमी एक तो यह है कि फ़िल्म बहुत एक फ़िल्मों में जाना बहुत आसान है।
जी।
और उनके पास चार पाँच उदाहरण होते हैं कि तो फलाना था, वो बहरा था और वो एक दिन इतना बड़ा हीरो बन गया, वो बस का कंडक्टर था, वो हीरो बन गया, वो सब्ज़ी बेचता था, वो हीरो बन गया। मतलब इस तरीके के कुछ ना कुछ वो अपने अपने से मिलती जुलती या अपने आप को बढ़ावा देने के लिए कुछ इस तरीके की कहानियों को अपनी जेब में डाले हुए घूमते हैं और उन्हीं सपनों में वो जीता, ज़िंदा रहते हैं।
जी।
हो सकता है एक युग ऐसा रहा हो, बिल्कुल रहा हो, क्योंकि तब फ़िल्में बननी शुरू हुई थी, तब लोगों की ज़रूरत थी, तब सचमुच ऐसा देखा जाता रहा होगा।
जी।
लोग बाग इस फ़ील्ड को अच्छा भी नहीं मानते थे। कोई अगर एग्री कर जाता था तो उस लोग बाग उसके मतलब शुक्रगुजार होते थे कि भाई कि आपने कम से कम एक्सेप्ट किया।
हम्म हम्म।
अब ऐसा नहीं है। अब अगर आप फ़िल्म इंडस्ट्री में देखें, सारे लोग पढ़े लिखे हैं। कोई ऐसा नहीं है कि कोई बिना पढ़ा लिखा आ गया। नहीं, हर आदमी पढ़ा लिखा है।
तो अब इस तक पहुँचने के लिए एक प्रॉपर तरीका, एक प्रॉपर माध्यम है। आपको यहाँ तक आने के लिए वो सारे रास्ते तय करके आने पड़ेंगे, जिससे कि जब आप यहाँ आए तो आप अपने आप को ऐसा नहीं पाए कि आप चौराहे पर खड़े हुए हैं।
जी।
आपको लगे कि आप भी अपने साथ कुछ कैरी कर रहे हैं, आपका अपना कुछ वज़न आपको पता लगे कि आप एक ठोस आधार आपके पास हो।
कोई एक ठोस आधार आपके पास हो। अच्छा वीरेंद्र जी, जब आप छोटे और बड़े पर्दे की तरफ आपने जब रुख किया था तो आपके पास रंगमंच का अनुभव था, लेकिन फिर भी आपका संघर्ष किस तरह का था? दिल्ली और बंबई अपने आप में बहुत दूर शहर माने जाते हैं हर अर्थ में।
देखिए, मैं जब दिल्ली पहुँचा था तो दिल्ली में मैंने एक एम के रैना के साथ एक नाटक किया था। I am very thankful to mister M K Raina.
जी।
जुलूस। हम लोगों ने कम से कम उसके 800 शोज़ किए थे। It was street show स्ट्रीट शो करते थे हम।
क्या बात है।
और हमने थिएटर शुरू किया अनिल चौधरी के साथ। और जब हमने थिएटर किया तो पूरे दिल ओ जान से थिएटर किया।
जी।
तब हम फ़िल्मों के बारे में सोचते नहीं थे, समर्पित थे।
समर्पित थे थिएटर के लिए।
इसीलिए नेशनल स्कूल ऑफ़ ड्रामा में एडमिशन भी मिला। जब एनएसडी में भी थे तब भी फ़िल्मों के बारे में सोचते नहीं थे। सवाल क्या था कि जब आप जो कुछ भी कर रहे हो आपको पूरा, पूरी तरह से उसमें इन्वॉल्व रहना पड़ेगा, तभी आप उससे कुछ सीखेंगे।
आप उस पर बिलीव करते हैं।
जब हम निकले, मैं तब भी बॉम्बे नहीं आना चाहता था। मैंने दिल्ली में रह करके बहुत सारी फ़िल्में और बहुत सारी सीरियल्स की हैं, लेकिन तमस के बाद मुझे लगा कि मेरे सात आठ काम बॉम्बे के छूटे और मुझे लगा कि अब मुझे यहाँ आ जाना चाहिए।
जी।
मैं इतना करके आने के बाद भी बॉम्बे आते हुए डर रहा था।
क्या बात है।
सवाल क्या है, ये नहीं है कि मुझे मालूम था कि मेरे को इतनी तकलीफ़ नहीं होगी, लेकिन फिर भी मुझे लगता है प्रिपरेशन उसी तरीके की होनी चाहिए कि जब आप कहीं जाएँ तो आपके लिए वहाँ पे बना हुआ एक मंच हो, आपके लिए वो सुविधाएँ हों जिनके बीच में आप कुछ कर सकते हो।
हम्म, हम्म, हम्म। सही बात है। और बंबई शहर के बारे में एक बड़ा अच्छा शेर है वीरेंद्र भाई कि इस शहर को आती हैं सैकड़ों पगडंडियां, यहाँ से बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं। <laughs> इस बारे में और बहुत सारी बातें होंगी और Vividhbharati के दोस्तों, हम वीरेंद्र भाई से तमस के बारे में कुछ बातें जानेंगे, लेकिन मैं देख रहा हूं कि वीरेंद्र भाई गानों की एक अच्छी सी लिस्ट लाए हैं और एक अगला गीत उसमें से चुनने जा रहे हैं।
चलिए अब अगला गाना सुनते हैं, दुखी मन मेरे सुन मेरा कहना। किशोर जी का गाना है, मुझे बेहद बेहद पसंद है।
बड़ा गमज़दा गाना हमने सुना वीरेंद्र भाई, और बातों का रुख थोड़ा उतना गमज़दा नहीं होना चाहिए मुझे लगता है, जैसा कि ये गाना था। तमस जो है वो आपका एक बड़ा ही महत्वपूर्ण काम है, बहुत एक, एक स्तंभ की तरह है। इसके पीछे आपका क्या, क्या गतिविधियां हुई थी, किस तरह से ये रास्ता तमस तक गया था?
देखिए, गोविंद निहलानी जी जो हैं वो एक बहुत ही बेहतरीन डायरेक्टर हैं, बहुत अच्छे सिनेमेटोग्राफर हैं, मतलब with all due respect to him, मतलब वो वो बहुत उनको हमेशा जब भी वो कोई फ़िल्म करते हैं, ये बात दूसरी है कि आजकल कुछ फ़िल्में चलती हैं, कुछ नहीं चलती हैं, सारी बातें बिल्कुल अलग है कि इंटेंशंस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि जब आप एक फ़िल्म बनाएँ तो एक अच्छे इंटेंशन से बनाएँ।
जी।
वो उसकी पॉपुलैरिटी और उसका पॉपुलर ना होना, ये एक बिल्कुल एक अलग बात है। मेरे ख्याल से शायद उनको बहुत क्लियर था कि इस रोल को मैं ही करूँगा। उसके लिए वो मेरे को ये रोल देने के लिए जर्नल सिंह का, वो दिल्ली गए, मुझसे मिले। बल्कि मैं उस वक्त हमारे ग्रुप का नाटक चल रहा था, मैं टिकट बेच रहा था और गेट पर था। मैंने आधे घंटा मिलना उनसे डिले किया, जब नाटक शुरू हो गया, उसके बाद मेरी उनकी मुलाकात हुई। जानता मैं उनको पहले से भी था। उन्होंने मुझे ऐसा ऐसा बताया, उन्होंने मुझे बहुत साफ़ साफ़ बताया कि वीरू, एक समस्या भी है कि मैं चाह तो ये रहा था कि इस रोल को नसीर करें, लेकिन कुछ समस्याएँ हो रही हैं कि उनकी कुछ डेट्स की भी प्रॉब्लम है और कुछ इस तरीके की बात है। लेकिन क्या अगर ऐसा हुआ तो तुम ये करना पसंद करोगे? तो मैंने कहा, कौन सा रोल? उन्होंने कहा कि तुमने तमस पढ़ा है? मैंने कहा हाँ। उन्होंने कहा, तुम तमस में कौन सा रोल करना चाहते हो? मैंने कहा, देखिए, मैं दो रोल कर सकता हूँ उसमें और जिन दो रोल्स के, जो दो रोल मुझे सूट करते हैं।
जी।
मैंने कि एक तो उसमें वो रोल है जिसके लिए आप पहले अमरीश अपनी, सॉरी, ओमपुरी को कास्ट कर चुके हैं। तो मैंने कहा, आप ओम भाई को कास्ट कर चुके हैं, अंडरस्टूड बात है कि आप मुझे नहीं लेंगे। मैंने कहा, अगर आप मेरे दिल की बात पूछे तो दूसरा करेक्टर मुझे एक ही पसंद है जिसका नाम है जर्नैल सिंह। बोले, बस, मैं उसी जर्नैल सिंह के बारे में तुमसे बात करने आया हूँ।
क्या बात है।
और ज़िंदगी में पहली बार मैंने स्क्रीन टेस्ट दिया और मैंने आज तक एक ही स्क्रीन टेस्ट दिया है। उन्होंने मुझसे कहा था, ये स्क्रीन टेस्ट नहीं है, मैं सिर्फ़ तुम्हारी आवाज़ सुनना चाहता हूँ। मेरे को बड़ी समस्या ये हो रही है कि तुम्हारी उम्र का एक्टर क्या आवाज़ में वो वो डेप्थ ला पाएगा कि जो कि जर्नल सिंह की आवाज़ की डेप्थ रही होगी।
और वो उसकी बेकरारी जो थी।
तो मेरे को वीरू, तुम माइंड मत करना, ये कोई टेस्ट नहीं है यार, तू अगर तू मेरे पास होटल आ जा किसी वक्त, कहीं भी तू जो कहेगा तो मैं आ जाऊँगा और एक बार मुझे वो स्पीच पढ़ के सुना दे। तो मैंने भी उसकी तैयारी की, मतलब आई जस्ट मैंने भी कोशिश की कम से कम मैं एक बार ज़ोर से, वो बहुत ज़ोर से बड़ा लाउड करेक्टर था वो, मैंने सुनाया, उन्होंने दो लाइन सुनते हुए उन्होंने कहा कि बस खत्म होगी बात, बस मुझे यही चाहिए था यार Veeru, and you are doing the role.
क्या बात। जी, जी। और बाद में कई फ़िल्म फेस्टिवल्स में तमस लगातार दिखाया गया और उसके पोस्टर पर आप थे।
हाँ, लगातार दिखाया गया। हाँ ये
अच्छा वीरेंद्र भाई, तमस के बाद जब आपने कहा कि तमस के बाद कुछ चीज़ें जब आपको लगा कि छूट रही हैं तो आप मुंबई आए। मुंबई आने के बाद जो क्या किस तरह की शुरुआती सफलताएँ थी आपके साथ?
नहीं, एक तो मैं थोड़ा सा करेक्ट कर दूँ कि तमस के बाद भी मैं नहीं आया।
जी।
तमस करने के बाद भी नहीं आया, लेकिन तमस के बाद काफ़ी मतलब ज़्यादा काम ऑफ़र आ रहे थे और मैं चूँकि दिल्ली में था, ये यहाँ शहर की एक विडंबना है कि आप मतलब हिंदी फ़िल्मों की विडंबना है कि आपको इस शहर में होना चाहिए अगर आपको काम चाहिए तो। मैं दिल्ली रहते हुए मुझे वो सब कुछ नहीं हो पा रहा था और मुझे लगा कि जब मेरे काम छूट ही रहे हैं और ये भी एक बड़ी सीधी सी बात है जिसको एक सच है जिसको स्वीकारना चाहिए कि खाली थिएटर पे ज़िंदा भी नहीं रहा जा सकता।
जी।
और ये तब समझ में आने लगा था कि इस पर ज़िंदा नहीं रहा जा सकता, आपको चलना तो पड़ेगा ही। आप अगर देर से पहुंचेंगे तो आप फिर आपकी ज़िंदगी में और भी एक मतलब आप और लेट हो जाएँगे। ऐसा मान करके तो फिर मैं चला आया यहाँ पर। आने के बाद जैसे ही आया तो तब तक चूँकि थोड़ा सा एक नाम था तो इर्द गिर्द से कुछ ऑफर्स आने लगे और अपनी दुकानदारी चलने लगी। एक तरीके की दुकान से ही चलाना होता है। आप देखें, छोटे शहर के लोगों को बड़ी गलतफहमी होती है कि आप बॉम्बे जाएँगे, एक हीरो होता है, एक हीरोइन होती है, फ़िल्म में काम करने वाले लोग बहुत महान होते हैं, उनके कुछ बहुत बड़े बड़े घर होते हैं, पता नहीं जिन्हें कैसे रहते हैं। कुछ नहीं है, एक बड़ी साधारण सी बात है, हर आदमी एक इंसान होता है, उसी तरीके से जीता है। उसको भी वैसी ही लड़ाई लड़नी पड़ती है जो कि एक बैंक के क्लर्क को लड़नी पड़ती है, एक बैंक के ऑफिसर को लड़नी पड़ती है, किसी भी एक गवर्नमेंट सर्वेंट को लड़नी पड़ती है। वही एक देखा जाए तो पूरी श्रृंखला तो लड़ाई की वैसी ही होती है, थोड़ी सी एक रास्ता अलग होता है, उतनी सी बात है।
जी। सबके अपने अपने एक तरह के क्षेत्र होते हैं जिसमें सबका अपना अपना संघर्ष होता है।
या बिल्कुल अपना अपना संघर्ष होता
अच्छा, एक बात बताइए वीरेंद्र भाई कि फिल्मी दुनिया के बारे में अगर आपका एक सपना सच हो जाए तो आप कौन सा सपना चुनना चाहेंगे?
है। मैं बात को समझा नहीं बॉस।
पूरे बेहतर परिदृश्य में इस फिल्मी दुनिया का के को सुधारने का या फिल्मी दुनिया को तरतीब देने का, हमारे यहाँ अच्छी फ़िल्में बनाने का या फ़िल्मों का रुख बदलने का, ऐसा कोई एक एक फिल्मी दुनिया को ट्रीट करने का सपना सच हो जाए तो क्या करेंगे आप?
देखिए, इस बात में एक बात और दूसरी जुड़ जाती है कि आप ये कहना, अगर आप ये पूछना चाह रहे हैं कि अच्छी फ़िल्में कैसे बन सकती हैं तो मैं बता सकता हूँ।
जी जी जी।
हमारे हिंदुस्तान में अच्छी हिंदी फ़िल्में तभी बन सकती हैं जबकि हमारे यहाँ का प्रोड्यूसर पढ़ा लिखा हो।
जी।
अभी हमारे यहाँ का जो निर्माता है, मैं निर्देशक की बात नहीं कर रहा, जो प्रोड्यूसर है, चूँकि वो पैसा कमाने के लिए फ़िल्म बना रहा है, इसलिए उसके लिए ये मैटर नहीं करता कि फ़िल्म कैसी बनी है। उसके लिए ये मैटर करता है कि फ़िल्म कितनी चलेगी या कितनी चल रही है।
जी।
बात नंबर एक, चूँकि हाँ वो व्यापार देख रहा है, इसलिए वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एक पढ़े लिखे निर्देशक पर, एक पढ़े लिखे स्टोरी राइटर पर, या उसकी फ़ील्ड से जुड़े हुए सारे पढ़े लिखे लोगों को सिर्फ़ इस बात से दबाता है कि पैसा उसका है, फ़िल्म वो बना रहा है और वो सबों को पे कर रहा है।
व्यापार का जो हम्म।
बहुत ही कम ऐसे प्रोड्यूसर हैं जो कि पढ़े लिखे हैं और जो चाहते हैं कि अच्छी फ़िल्म बने, लेकिन ऐसा, ऐसे लोग मेजोरिटी में बहुत कम है। तो हो क्या रहा है कि फ़िल्में वो बन रही है डायरेक्टली इनडायरेक्टली, जो कि वो प्रोड्यूसर के दिमाग में जो फ़िल्म है या वो प्रोड्यूसर जैसी एक फ़िल्म को निर्देशित करता या जिस जिस तरीके से एक फ़िल्म को डायरेक्ट करता, वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली उसको वैसे ही करा देता है कि उसमें एक रेप डाल दो, एक माँ का सीन डाल दो, एक मंदिर का सीन डाल दो, एक ये डाल दो, एक ये डाल दो, दो फाइट डाल दो।
जी।
कुल मिलाकर के वो एक मसाला, एक बनी बनाई ग्रामर तैयार करता है।
जी।
और हमारे यहाँ इसीलिए वो एक रीजन है, अभी तक चल रहा है boy meets the girl. Boy meets the girl के अलावा हमारे यहाँ कितनी फ़िल्में बनी है? शायद मेरे ख्याल से पॉइंट फाइव परसेंट बनी होंगी।
जी।
ज़रूरत है इसको तोड़ने की। हम बहुत जल्दी अपने आप को कंपेयर करने की बात करते हैं कि विदेशों में अच्छी फ़िल्में बन रही हैं, वो लोग रिस्क लेते हैं। और फिर हम दोष लगा देते हैं कि हमारा दर्शक जो है वो ऐसी फ़िल्में नहीं देखना चाहता। अरे दर्शक चाहता है ऐसी फ़िल्में देखना। आपको, आप जब ऐसी फ़िल्में दिखाएँगे तो वो ऐसी फ़िल्मों को को भी देखना शुरू कर देगा। लेकिन उसके लिए आपकी तरफ़ से प्रयास तो होना ही चाहिए।
सही बात है।
दोस्तों, अपने रेडियो सेट पर आपने ट्यून किया है Vividhbharati और Vividhbharati से इस वक्त आप सुन रहे हैं कार्यक्रम Celluloid ke Sitaare. इस कार्यक्रम के आज के सितारे हैं टीवी, रंगमंच और फ़िल्मों के जाने माने अभिनेता Virendra Saxena. आपसे बातचीत कर रहे हैं यूनुस खान।
और बात हुई विदेशी फ़िल्मों की। विदेशी फ़िल्मों और भारतीय फ़िल्मों में जो सबसे मूल अंतर है वो हमारे गीत संगीत का है। और जहाँ तक हमें लगता है वीरेंद्र भाई, गीत संगीत भारतीय फ़िल्मों का एक अभिन्न अंग है, हमारे जीवन का और हमारे इस कार्यक्रम का भी।
बिल्कुल। तो मतलब गाना हो जाए।
जी। <laughs>
चलिए, आप प्यासा फ़िल्म का एक गाना सुनवा दीजिएगा जो मुझे बहुत पसंद है। जाने वो कैसे लोग थे जिनके प्यार को प्यार मिला।
क्या बात है, आइए सुनते हैं ये गीत। अच्छा वीरेंद्र भाई, ये आपने छोटे पर्दे पर भी काम किया है और बड़े पर्दे पर भी काम किया है और काफी अलग किस्म का काम किया है, लेकिन क्या आपको ऐसा लगता है कि जो जिस तरह के कैरेक्टर्स आजकल स्टीरियोटाइप कैरेक्टर्स ऑफर किए जाते हैं और जिस तरह की कहानियाँ हमारे यहाँ रिवाज जिनका चल रहा है, उनके रहते क्या एक अभिनेता के लिए संभावनाएँ कम हो रही हैं?
आपकी बात बिल्कुल ठीक है। संभावना इसलिए कम हो रही है कि ये हमारी इंडस्ट्री का एक, फिर वही दोबारा से मैं कहूँगा कि एक बड़ा अजीब सा पहलू है। लोगों को बहुत जल्दी से वो एक एक ख़ास किस्म की कैटेगरी में डाल देता है। ये इस किस्म के लोग हैं, ये इस किस्म के रोल हैं, ये इस किस्म के करेक्टर्स हैं, मतलब इस तरीके का एक क्लासीफाई कर दिया जाता है, एक लिस्ट सी बना दी जाती है कि ये इसमें फिट होते हैं। ऐसा नहीं होता। मेरे ख्याल से एक एक्टर एक्टर होता है।
जी।
एक एक्टर कहते हैं कि ये कॉमेडियन है, ऐसा नहीं होता। आप जॉनी लीवर जो इस वक्त हिंदुस्तान के इतने बड़े कॉमेडियन हैं, आप उनसे कभी एक संजीदगी भरा रोल तो करवाइएगा, तब आपको पता लगेगा वो कितनी डेप्थ है उनके अंदर।
सही बात है।
लेकिन हमारे यहाँ क्या होगा, जॉनी भाई का सारी ज़िंदगी वैसा ही इस्तेमाल होगा।
जी।
मैंने एक बार जॉनी भाई से कहा भी था, वो मेरी शादी में आए थे, मैंने कहा जॉनी भाई आप एक बार ऐसा क्यों नहीं करते? बोले यार वीर भाई मैं तो बहुत चाहता हूँ यार, लेकिन लोग नहीं चाहते।
तो आपकी बात वहाँ बिल्कुल सही है, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
ये एक बड़ा सवाल है और अब हमारा आपसे ये सवाल है कि जो कैरेक्टर्स आपने अब तक निभाए हैं, उनमें कौन से ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो आपके दिल के भीतर कहीं किसी कोने में एक ख़ास जगह बना के रह गए हैं?
देखिए, मुझे व्यक्तिगत रूप से कौन सा करेक्टर पसंद आया, आप ये पूछना चाह रहे हैं ना?
जी।
देखिए, वैसे तो एज एन एक्टर आप जब भी किसी एक रोल को करते हैं तो आपको जब तक करेक्टर पसंद नहीं आए, आप चाहे आ रहा हो या नहीं आ रहा हो, करते वक्त वो आपको पसंद ज़रूर आना चाहिए, वरना आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकते।
जी।
आपको उसमें बिलीव करना ही पड़ता है, ये तो एक बात है। लेकिन अदरवाइज़ मेरे को तमस का जर्नैल सिंह बहुत पसंद आया। और एक मेरी फ़िल्म थी टुन्नू की टीना, उस फ़िल्म के मैंने डायलॉग्स भी लिखे थे।
जी। अच्छा।
और परेश कामदार एक हमारे दोस्त हैं, उन्होंने वो फ़िल्म बनाई थी, एनएफडीसी ने प्रोड्यूस की थी वो फ़िल्म। उसमें मैंने एक करेक्टर किया था, वो करेक्टर भी मुझे बेहद पसंद आया था।
हम्म हम्म।
और एक एस्टेट एजेंट का था, मतलब बाप बेटे दोनों ही एक से हैं, बाप के भी वैसे ही सपने जैसे कि बेटे के हैं, जिसका नाम टुन्नू है, बेटे का नाम, और उसका बाप भी एक तरीके से देखा जाए तो बड़ा टुन्नू है।
वो एस्टेट एजेंट का जो कैरेक्टर था। हाँ। जी।
सब अपने अपने लेवल पर सपने देख रहे हैं, जैसा कि बॉम्बे में अक्सर हुआ करता है।
जी।
इस तरीके की एक कहानी थी, आपको कभी मौका लगे तो देखिएगा।
उस फ़िल्म में वैसे आप पक्के एस्टेट
बल्कि मैं श्रोताओं से भी कहूँगा कि कभी भी मौका लगे तो उस फ़िल्म को देखिएगा, अपने आप में एक बड़ी ही डिफरेंट फ़िल्म है और अक्सर वो Television पे दिखाई जाती रहती है।
जी। उसमें आप पक्के एस्टेट एजेंट लग रहे थे। <laughs> और इसके अलावा
इसके अलावा मैंने एक फ़िल्म की थी बिच्छू, उसमें एक मैंने बिल्कुल ही एक डिफरेंट करेक्टर किया था।
जी।
एक डॉन जैसा आदमी है जिसके की अंडर में बॉबी देओल साहब काम करते हैं और वो डॉल बॉबी देओल साहब उनके लिए किलिंग करते हैं मेरे लिए। मतलब इस तरीके का बड़ा डिफरेंट करेक्टर था। होता क्या कि जब आप अपने से अलग कुछ करते हैं तब आप अपने आप को ज़्यादा एनालाइज कर पाते हैं या अपने आप को ज़्यादा बेहतर यूज़ कर पाते हैं, क्योंकि आपके ऊपर प्रेशर आ जाता है अपने दर्शकों को कन्विंस कराने का कि अब कैसे कन्विंस कराएँगे।
जी।
जैसे कि मैं पतला दुबला आदमी, बहुत सारे लोग नहीं जानते कि मैं नेगेटिव रोल्स भी कर सकता हूँ। मैंने बहुत सारी जगह पे की हैं, जैसे कि एक कई, लेकिन वो सीरियल्स में की हैं तो वो शायद एक बात अलग है।
हम्म हम्म।
लेकिन हमारे यहाँ माना यह जाता है कि कोई पतला दुबला आदमी नेगेटिव नहीं हो सकता।
हम्म हम्म।
पतला दुबला आदमी जो गरीब किसान हो सकता है या अच्छा एक एक डरा हुआ बाप हो सकता है या एक अच्छा अध्यापक हो सकता है, मतलब इस तरीके की एक वो बना देते हैं। खास तौर से अगर वो काला और है तो वो तो कभी बड़ा आदमी हो ही नहीं सकता। <laughs> हमारी एक बनी बनाई ग्रामर है, मतलब जो फ़िल्म इंडस्ट्री वालों ने बना रखी है, तो वो उसी में फिट करते हैं लोगों को।
जी।
लेकिन गुड्डू धनवा साहब ने उसको ब्रेक किया और उन्होंने मुझसे कहा, यार वीरू भाई मैं ये रोल कर लीजिए। मैंने कहा गुड्डू साहब आपने बड़ा अच्छा लग रहा है मुझे, आपने एक डिफरेंट रोल दिया, लेकिन आपने इसके बारे में सोचा कैसे? बोले मुझे मालूम है कि you are the only person who can do this role and I want you to do it.
क्या बात
मैंने कहा okay I will do it. हम लोगों ने किया।
एंड ही इज़ हैप्पी बड़ी अच्छी बात है कि उन्होंने फ़िल्म देख करके ट्रायल के बाद ही इमीडिएटली मुझे फ़ोन किया और कहा कि भाई वीरेंद्र जी, मुझे आपका काम बहुत अच्छा लगा। मैंने कि मेरे लिए इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि मेरे डायरेक्टर का फ़ोन आए मुझे और मेरे घर पे और मुझे कहा है कि उसको फ़िल्म पसंद आई या मेरा काम पसंद आया।
जी। क्या बात है। ये सच में एक बहुत अच्छी सी बात है और इसी बात पर कोई एक बहुत अच्छा सा गाना सुन लिया जाए।
बिल्कुल मुझे भी लगता है कि हमारे श्रोता बहुत दुखी हो चुके होंगे कि मैं बकवास बहुत कर रहा हूँ और गाने काम सुना रहा हूँ।
अरे!
अब अगला गाना कागज़ के फूल फ़िल्म का, बड़ी अजीब सी है, मेरी गानों की लिस्ट भी ज़रा वैसी है ही। देखिए आपको कैसी लगती है। अगला गाना देखी जमाने की यारी, बिछड़े सभी बारी बारी।
बिछड़े सभी बारी बारी। जहाँ तक मुझे याद आता है ये कैफ़ी आज़मी साहब का लिखा गीत है।
बिल्कुल।
वीरेंद्र जी ये तो आपकी एक्टिंग की और आपके काम की काफ़ी हमने चर्चा की, लेकिन ये बताइए कि एक इंसान के तौर पर जब अभिनेता के तौर पर नहीं, एक इंसान के तौर पर अदर देन एक्टर जब आपके पास काफ़ी खाली वक्त मिलता है तो उसे आप किस तरह से गुजारना पसंद करते हैं?
देखिए, एक वक्त था जबकि मैं बांसुरी वांसुरी बजाता था, कुछ पेंटिंग वेंटिंग करता था, कुछ लिखता लिखाता था, लेकिन अब तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। आप अपने फ्लैट में बांसुरी बजाएँगे, पड़ोसी निकल आएगा कि सर हमको तो सो जाने दीजिए, <laughs> क्योंकि और दिन में बजाई नहीं जा सकती, क्योंकि बांसुरी की आवाज़ ही ऐसी होती है कि उसके लिए एक साइलेंस चाहिए, तभी आप उसको सुनना और उसको बजाना एंजॉय कर सकते हैं।
जी।
पेंटिंग वेंटिंग थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और एक कंसंट्रेशन की बात है। आपको दो चार घंटे बैठते हैं तब आप पाँच सात स्ट्रोक लगा सकते हैं, तो धीरे धीरे वो सब भी हो गया।
सही बात।
लिखने का ये हो गया है कि लिखना एक बहुत बड़ा डिसिप्लिन है और वो शायद डिसिप्लिन मेरे में नहीं है। मैं सेजिटेरियन आदमी हूँ, मैं दस मिनट भी एक जगह पे बैठा नहीं रह सकता, जैसे उधर हिलता रहता हूँ।
<laughs> जी।
बाकी सारे बहुत सारे लोगों की डांट भी खाता रहता हूँ इस बात के लिए।
इस मामले में हम और आप एक जैसे हैं।
हाँ, तो इसलिए वो भी नहीं हो पाता। लेकिन आजकल मेरा एक नया शुगल है कि मैं दिन और रात कंप्यूटर पे मिलता हूँ और मैंने एक बड़ा अच्छा सा काम किया है कंप्यूटर पे, पता नहीं उसका कितना फ़ायदा हमारी फ़िल्म इंडस्ट्री उठाती है नहीं।
क्या बात है।
मैंने करीब 2000 के करीब फ़िल्म के एक्टर्स और एक्ट्रेसेस का, फ़िल्म के नहीं बल्कि एक्टर्स एक्ट्रेसेस का, जिसमें बहुत सारे थिएटर के भी हैं, उनका एक डाटाबेस बनाया है अलग अलग शहरों का, जिसमें आप एज ग्रुप डालें, एक्सपीरियंस डालें, हाइट डालें, आप जो भी रिक्वायरमेंट डालें और एक क्लिक करें, उन सबों के फोटोग्राफ्स निकल आएँगे अलोंग विद उनका फ़ोन नंबर, उनकी सिटी, उनकी हाइट, उनकी क्वालिफिकेशन।
जी।
ये मैंने किया इसलिए कि शायद प्रोड्यूसर्स लोग जो बहुत सारे एक्टर्स के फोटोग्राफ अपने ऑफिस में मंगा करके बाद में फाड़ देते हैं, उनको नहीं पता लगता कि एक स्ट्रगलिंग एक्टर वो दस रुपये में जो एक फोटोग्राफ करा के आया, आया होता है, अगर उसके आप पांच फोटोग्राफ फाड़ दें तो उसके पचास रुपये का नुकसान हो जाता है।
क्या बात है। जी। जी जी।
तो शायद इसलिए कि अगर ये उनके पास है, उनके ऑफिस में रहे, तो कम से कम बहुत सारे एक्टर्स को दोबारा से उस जगह पे फोटोग्राफ्स लेके नहीं जाने पड़ेंगे और उसको जब चाहिए होगा तो जिस तरीके का एक्टर चाहिए होगा वो बहुत आसानी से उसके थ्रू ढूंढ सकता है।
जी।
ये सब इसीलिए संभव हो पाया क्योंकि मैं आजकल कंप्यूटर पर बैठता हूँ।
क्या बात है! मतलब आपने बहुत सारे एक्टर्स को एक फ्लॉपी में बंद करके रख दिया है।
एक फ्लॉपी में बंद करके रख रखा
<laughs> ये बहुत अच्छी बात है और मुझे लगता है कि इस तरह के आपके
पता नहीं इसका इस्तेमाल कितना होगा क्योंकि कुछ लोगों ने उसमें इंटरेस्ट तो दिखाया है, लेकिन लोग अभी उस बात को बहुत गंभीरता से ले नहीं रहे। अभी शायद हो सकता है आज से दो साल बाद इस बात को समझें कि ये कब तक चलेगा।
हुँ, हुँ।
आपको, आप सौ लोगों से पर्सनली मिलकर के दो लोगों की कास्टिंग नहीं कर सकते। अगर आप तो क्यों ना आप 500 लोगों के फोटोग्राफ्स देख करके खाली कंप्यूटर पे आपने जो रिक्वायरमेंट डाला उसी के थ्रू उन्हीं लोगों को बुलाएँ जिनकी की ज़रूरत है, उन्हीं से पर्सनली मिलें।
सही बात है।
क्यों टाइम अपना भी वेस्ट करें, उनका भी वेस्ट करें, उनका पैसा भी वेस्ट करें, उनकी भी एनर्जी वेस्ट करें, बेचारे बस में टंग करके, ट्रेन में लद करके, या थ्री व्हीलर पे या अपने स्कूटर पे घंटा दो घंटा वेस्ट करके आए, मिले और पता लगे कुछ नहीं हुआ।
जी।
फाइनली फ़ोटो फट गया उनका या फोटोग्राफ फट गए।
सही बात। मतलब ये एक मुंबई में अ, संघर्ष करने वाले जो नौजवान हैं उनकी एक कहानी है कि किस तरह से वो संघर्ष करते हैं, किस तरह से वो अपने आप को इस शहर में ज़िंदा रख पाते हैं।
बिल्कुल ठीक।
बंबई में इतने साल बिता लेने के बाद जब आप अपने छोटे से शहर वापस जाते हैं, जो पेड़ों के लिए प्रसिद्ध है, कैसा लगता है आपको?
<laughs> देखिए, अपना शहर तो आप कुछ भी कह लें, हमेशा पसंद आता ही आता है।
<laughs>
और एक बात और होती है, जब आप शहर को दोबारा जाते हैं तो आपको हमेशा ये महसूस होता है कि हमारे टाइम में बहुत अच्छा था और ये अब अच्छा नहीं है।
जी। <laughs>
ये हमेशा अपने शहर, अपने कॉलेज, अपने स्कूल, आप जिन चीज़ों से जुड़े होते हैं, जिन चीज़ों को लेकर के एक अजीब सा नॉस्टैल्जिया आपके दिमाग में होता है, उनको लेकर के एक जुड़ी हुई बात ये भी होती है।
जी।
शहर बहुत अच्छा है, वैसा ही है, लेकिन तब वो छोटा शहर था तो बहुत बड़ा लगता था, अब वो शहर बहुत बड़ा हो गया है इसलिए छोटा लगता है।
जी। <laughs> क्या बात है!
एक ये फ़र्क आया है, लेकिन लोग अभी भी वैसे ही हैं।
जी।
वही आप जिसके पैर छूते थे, आपको वैसे ही पैर छूने पड़ते हैं। वो जो वैसे भी गाली दे के बात करता था, कहाँ से आ गया साले, या कैसे कहाँ से आ गया मरे, ये प्यार है। मतलब मथुरा की ब्रिज का ब्रिज का एक ब्रिज में ये गाली नहीं है, वो प्यार अभी वैसा ही मिलता है तो लगता है कि नहीं, शहर तो नहीं बदला।
जी, ये दोस्तों का प्यार है।
शहर में बाहरी रूप से भले ही एक बदलाव आ गया हो, लेकिन अभी आत्मा नहीं मरी शहर की।
वीरेंद्र भाई अ, एक बात मुझे आपके बारे में लोगों से पता चली कि स्ट्रगलर्स से आपको बड़ा प्यार होता है और <laughs> आप सोच में पड़ गए। अ, काफ़ी स्ट्रगलर्स आप आप बड़े उनको अ, प्यार से रखते हैं।
पता नहीं अब किस तरीके से कहना चाहिए, लेकिन चलिए इस बात पर बात कर ही लेते हैं। ऐसा नहीं है। सवाल क्या है कि बस हमने तो अपनी ज़िंदगी बहुत बहुत गरीबी में के साथ शुरू की थी। मेरे पिताजी स्टेनोग्राफर थे ड्रेनेज डिवीज़न में, जो आपने कभी सुना भी नहीं होगा, और बड़ी दिक्कतों के साथ एक परिवार पला था, एक बहन तीन भाई।
और मुझे इस बात का कोई अफसोस नहीं है कि मैं, मेरे पिताजी स्टेनोग्राफर थे। मुझे इस बात का बड़ा फ़ख्र है कि वो थे और उन्होंने हम तीनों भाइयों और बहनों को बहुत अच्छी तरीके से पाला, जिसकी वजह से हम और गरीब होते चले गए, क्योंकि पढ़ाई लिखाई में कोई कमी नहीं आई।
जी।
तो ज़िंदगी के वो दुख हमें आज भी याद है और मैं उनसे दूर नहीं होना चाहता। मैं कभी कोई अपने इर्द गिर्द एक झूठा महल तैयार नहीं करता कि मैं आज डेफिनेटली जैसा था, उससे शायद हज़ार गुना ज़्यादा बेहतर स्थिति में होऊँगा। लेकिन मैं इस स्थिति को कोई अपना अंत नहीं मानता और इसको मैं कहीं कोई बहुत बड़ी मान्यता या कोई कोई बहुत महत्व नहीं देता। मुझे लगता है अगर मेरे अंदर वो वीरो जो मेरे को मथुरा में कहा जाता था, मेरा निकनेम था वीरो, या मेरे अंदर वो बच्चा जो शहर में पैदा था, वो ज़िंदा रहा है तो शायद मैं ज़्यादा अच्छा आदमी बना रहूँगा।
जी। जी जी।
अभी भी वो दुख मेरे पर ज़रा जल्दी से नहीं देखा जाता। लोग आते हैं, मुझे मालूम है बहुत से लोगों को फ़ोन करते हैं, वो उनसे मिलने से मना कर देते हैं। मैं कई बार मना भी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं मना नहीं कर पाता। एक तो बात यह है, जैसे कि मैं अभी एक निर्देशक है मेरे एक दोस्त जिनकी की फ़िल्म करने में कनाडा जा रहा हूँ, अनुभव सेना साहब, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में पहला प्ले मेरे साथ किया था।
जी। जी।
इस स्टेज पर डांट खा करके रो गए थे, बोले मैं नहीं कर पाऊँगा। मैंने कहा अब तो तुम ही करोगे भैया।
अनुभव सिन्हा जिन्होंने तुम बिन बनाई थी।
अलीगढ़ अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के थे वो। और फिर वो दिल्ली भी आए, नौकरी करने लगे थे, मेरे पास लगातार आते रहते थे। मैं बम्बई में था, ढंग से सेटल भी नहीं हुआ था, और वो मेरे पास आ गए थे और डेढ़ साल वो मेरे पास रहे।
क्या बात।
फिर मैंने ही उनको पंकज पाराशर के साथ काम दिलाया, मैंने ही पंकज पाराशर से लड़ करके उनको सीरियल दिलाया, और आज वो बहुत बड़े डायरेक्टर हैं। और बहुत, हाँ, अभी उन्हीं की फ़िल्म के लिए मैं जा रहा हूँ और उन्हीं का अभी फ़ोन भी उन्हीं का ही आया था।
तुम बिन जिन्होंने बनाई थी।
और मुझे बड़ा अच्छा फील होता है कि कहीं उनकी ज़िंदगी में मेरा हाथ तो नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं एक, हाँ, एक साथ है और उसको वो भी स्वीकारते हैं।
साथ है।
और मुझे बहुत अच्छा लगा, अभी उनके छोटे भाई की शादी थी कि उनके फादर ने इस बात को मेंशन किया।
जी।
मैंने कहा पापा आप कैसी बात कर रहे हो? बोले नहीं, आप हमारे सबसे बड़े अनुभव हो और अनुभव तो बात वाला बच्चा है हमारा, घर का बड़ा बच्चा हो सकता।
कितनी प्यारी बात आपने की है, बहुत बहुत अच्छी बात है। और दोस्तों, जो आप हमारी और वीरेंद्र भाई की ये बातें सुन रहे हैं, ख़ास तौर पर यहाँ इस बात को रेखांकित करना ज़रूरी हो जाता है कि मुंबई जैसे महानगर में आमतौर पर ये माना जाता है कि चार दिन के लिए भी अगर मेहमान आ जाए तो दम घुटा घुटा सा लगता है लोगों को। ऐसे में किसी भी स्ट्रगलर को अपने पास रखना और बड़े प्यार से उसको काम दिलाना काफ़ी बड़े दिल वालों का काम है।
नहीं, वैसे इसमें मैं एक आध नाम और भी गिना सकता हूँ, लेकिन मैं गिनाना नहीं चाह रहा <laughs> क्योंकि उनमें से एक शख्स बहुत बड़ा सुपरस्टार भी हो चुका है, इसलिए मैं अपनी सेफ्टी के लिए उनका नाम नहीं मेंशन करना चाहता।
<laughs> अच्छा अच्छा। वीरेंद्र भाई इतने अच्छे दिनों की और इतने इतनी अच्छी भावनाओं की बातें आपने की हैं तो एक जज्बात भरा गीत हो जाए।
तो चलिए इसी बात पर इजाज़त का, इजाज़त फ़िल्म का एक गाना है, आशा जी ने गाया है, मेरा कुछ सामा तुम्हारे पास पड़ा है।
स्ट्रगलर से जोड़ रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, आप इसको गलत नहीं समझे और इस बात का गलत अर्थ वो भी नहीं निकालें कि मैं उनसे इनडायरेक्टली कहना हूँ कि मेरा कुछ सामान तुम्हारे पास पड़ा है, मुझे लौटा दो। ऐसा नहीं है। ये गाना अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट गाना है और बहुत बेहतरीन गाना है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि श्रोता लोग इसे सुने।
जी। चलिए सुनते हैं राहुल देव बर्मन की तर्ज और गुलजार साहब के बोल। अच्छा वीरेंद्र भाई, आपके पास काफ़ी स्ट्रगलर्स आए हैं, आपने खुद काफ़ी संघर्ष किया है। रेडियो सेट के करीब बैठे हुए उन नौजवानों के बारे में आप कहना क्या चाहेंगे जो अपने मन में एक अच्छे और सफल अभिनेता बनने के और बल्कि एक आम भाषा में कहूँ हीरो बनने के सपने लेकर अपने छोटे-छोटे शहरों में हैं और कुछ क्रांति करना चाहते हैं अपने जीवन में?
देखिए, आप इनडायरेक्टली चाह रहे हैं कि मैं एक छोटा मोटा भाषण सा दे दूँ।
<laughs>
अगर कुछ इस तरीके की श्रोता सुन रहे हो जो कि प्लान कर रहे हो कि वो बॉम्बे आए और एक्टर बने, हीरो बने, मैं उनको डिस्करेज नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ, बहुत अच्छी बात है, ये सोच में कोई खराबी नहीं है, लेकिन निश्चित रूप से अगर आप आए तो उन सारी तैयारियों के साथ आए जबकि यहाँ आकर के आपको लड़ाई ना लड़नी पड़े। मतलब मेरे कहने का यह है कि आप आने से पहले आप वेल इक्विप्ड हो, आपने नाटक किए हों, आपको नाटकों की समझ हो, आपको साहित्य की समझ हो, आपको किसी एक कहानी, एक नाटक को पढ़ने के बाद उनके पात्रों को सही ढंग से एनालाइज करने की समझ हो, ये हो। उसके अलावा बहुत अच्छा हो अगर आप कहीं से, खास तौर से नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा जो दिल्ली में है, अगर आप वहाँ से ट्रेनिंग लेकर के आ सके। आप इस तरीके की गलतफहमी में कि यहाँ पर बहुत सारे जो फ्रॉड स्कूल चलते हैं, जो तीस हजार रुपये में या चालीस हजार रुपये में छह महीने का कोर्स कराते हैं या दस दस हजार रुपये महीने का कोर्स कराते हैं, आप अपने माँ बाप से छिपा करके या उनको बता करके या उनकी सलाह से पैसा लेकर के या बर्बाद करने आएँगे तो ये शहर ऐसा है कि आप पाँच छह महीने रहने के बाद फिर यहाँ से वापस नहीं जा सकते। फिर वो आपको कहीं ना कहीं उलझा ही रहता है और आपको पता नहीं लगता कि आपके अंदर का आदमी किस तरीके से धीरे धीरे मरने लगता है। बेहतर यह है कि यहाँ आकर के आपके अंदर का आदमी बड़ा हो, वो तभी बड़ा हो सकता है जबकि आप इस शहर के लिए पूरी तरीके से इक्विप्ड हो। आप आए, अगर आप किसी से कहें कि मैं एक्टर हूँ तो वो आदमी भी इस बात को फ़ौरन मान ले कि आप एक्टर हो।
जी।
अगर वो आपको टेस्ट करने के लिए आपको छः महीने, साल भर, दो साल ऐसे निकाल देगा तो आप इसी उम्मीद में लगे रहेंगे कि कोई एक दिन ऐसा आएगा जबकि ये मुझे रोल देगा। ऐसा नहीं होता। बहुत बड़े पैसे वाले लोगों का शहर है, ये बहुत चालाक लोगों का शहर है, ये इस हमारे माध्यम में बहुत सारे अच्छे लोग हैं, लेकिन बहुत सारे खराब लोग भी हैं, जो कि हर जगह पर होते हैं, हर फ़ील्ड में होते हैं। पता नहीं आप अच्छे लोगों के हाथ आ गए तो बहुत अच्छी बात होगी, अगर आप गलत लोगों के हाथ आ गए तो बहुत सारे नुकसान भी उठा सकते हैं। तो ये मेरी एक सलाह है, बाकी आपका जीवन है, निर्णय लेने का हक आपका है। मेरी सलाह ये है कि आप ये गलती न करें।
आपकी बातें, आपके सुनाए गीत बहुत देर तक गूंजेंगे और आ, मुझे लगता है कि इस बात की गवाह होंगी वो सारी चिट्ठियाँ जो Vividhbharati के पते पर आएँगी और आपको पहुँचा दी जाएँगी। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे स्टूडियो में आने के लिए और हमसे बातें करने के लिए।
मैं आपका, शकुंतला जी का और अपने सारे श्रोताओं का भी बहुत बहुत शुक्रगुजार रहूँगा कि उन्होंने इतनी देर तक मेरी बकवास को सुना। मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि कुछ बातें जो मैंने जानबूझ के कही हैं, अगर वो उन पर भी ध्यान दें तो। नमस्कार।
नमस्कार।
Celluloid ke Sitaare इस कार्यक्रम में आज के सितारे थे टीवी, रंगमंच और फ़िल्मों के जाने माने अभिनेता Virendra Saxena. आपसे बातचीत कर रहे थे यूनुस खान। और चलते चलते आपको ये भी बता दें, इस कार्यक्रम को तैयार करने में सहयोग दिया रमेश गोखले ने और Vividhbharati की ओर से इसे प्रस्तुत किया शकुंतला पंडित ने।
Celluloid ke Sitaare.